सलाम भाईयो सलाम वल्किम टू स्पोर्ट्स नियूस टुडे इंडिया वर्सेज अफरीका जी हाँ, इंडिया वर्सेज अफरीका इन इंडिया त्री ओडियाईS तीन ओडियाई है भाई ठीक है ठी बंडेज हैं और अगर आप देखा जाए तो कई लोगों को लग रहा हुगा कि काफी शॉट सीरीज है लेकिन सीरीज शॉट नहीं है ये पहले टी टुटीस भी खेले गए ठीक है जो के मेरा खाल सीरीज ड्रॉव ही पहला मैच अबंडेंड हुआ फिर अफरीका इंडिया एक एक जी थे उसके बाद टेस्स सीरीज हु जी हाँ टी टुटी के अंदर भी मारा लेकिन मुँ तोड जवाब दिया जब ऐस्टेलिया के साथ मकाबला हुआ वंडे सीरीज में दो के टी टुटी सीरीज हारा लेकिन वंडे सीरीज के अंदर इंकरेडिबल रिजल्ट वा अफरीका सभी चाते हैं इस टीम को वापस वाइब होते देखना खड़े होते वे देखना मजबूत अफरीका को देखना चाते है क्योंकर बच्पन से हम लोग जब से क्रिकट देख रहे हैं आप अगर निके कैप्टन्स का इसाब लगाया है जाए हैंसी क्रोनिये से लेके बड़े-बड़े प्लेयर गराम स्मिथ, घरशल गिब्स, शान पॉलेक और अलन डॉलन बच्पन से हम मार्क बाउचर को देखते आ रहे हैं लांस कलूजनर को देखते आ रहे हैं तो कहीं नहीं इस टीम का जो वर्ल्ड कप में हाल हुआ वो 2020 के वर्ल्ड कप में अगर हुआ तो अफसोसी होगा कि ऐसी मजबूत टी बोर्ड के अंदर नहीं गुसा था स्टीवन स्मिथ जब मैंने आपको कहा था स्टीवन स्मिथ विल भी बैक सुन फिर मार्क बाउचर जब कोच बने मैंने का वह अफरीका के अलाग बदलते नजर आएंगे तो कहीं ना कहीं अभी भी थोड़ा सा जॉंटी रोड्स का भी इसी माने पैदा नहीं किया नो डाउट 360 ABD इंडिया के साथ अगर बात की जाए जब भी अफरीका खेला है तो थोड़ा सा जो मुझे वाकिये याद होते है ना मैच इसके वो मैं आप लोगों को जरूर सुनाता है क्योंके काफी मज़ा था सुनने में भी और सुनने में भ और पार्नल और डेल स्टेन अब मैं वहां पर आ रहा हूँ जहां पर बहुत ही बड़े क्रिकिट लवर को यह मैं सियाद होगा वर्णा नहीं होगा डेल स्टेन और वाइन पार्नल मेरा खाल 160 पर इस हरी टीम बुक होने वाली थी जहां पर आठवी नॉमी विकट का स्टेन लिया था जो था पार्नल ने और डेल स्टेन ने लास्ट विकट रहे थी पार्नल क्रीस पे खड़े वे थे आखरी बॉल दो रन आखरी बॉल दो रन महिंदर सिंग दोनी बॉलर नहीं थे हैं विकट कीपर थे और विकट कीपर ऐसे के बाउंडरी से डबल रन के लिए थ्र पिसे लगा फिर वहां से उड़की इंडिया जीत गया तो काफी जबरदस मैश था ये वाला मैश तक नहीं बूला मुझे उतना जोश याद है कि मैने कोई दो तीन चीज़ ने तोड़ दी थी जब इंडिया एक रण से जीता था इस मैश के अंदर हां जी उसमें मेरा टीवी भी लगा गया था टेबल और लैप टॉप जो था वो खुशी खुशी में इदर उदर हो गया सब कुछ किया कमाल मुझे उसमें पैसे बहुत आयते मैश कोई भी टीम जीते हमें तो पैसों से भाई मतलब होता है तो कई रफ़ा ऐसे भी हो चुका है कि मेरा बढ़ देगा क केक कट रहा है एक विकेट चाहिए हमें जीतने के लिए और वो केक कटने से पहले वो विकेट आगी है मैंने वहीं पे चुदी चोड़ी है और मैं वो विकेट सेलिबरेट करने लगया हूँ मनलब के इतना पैशन है करिकट का हमारे अंदर और इसी वज़ा से शायद मैं 210 रंकी जो वो भी अफरीका के खलाफ बने फिर अगली याद आई जब टिंडूलकर ने खुदी का पहले सही दिनवर ने बोला कि मेरा रिकॉर्ड तो तूटते 20 साल लग गए लेकिन टिंडूलकर का रिकॉर्ड एक दो महीने में तूट जाएगा आने वाले कुछ एक दो स कुछ खेल है इंडिया को इंडिया में हराना रिसिंटली कपल लेफ का एक बयान आया है इंडियन टीम के बारे में और वो बहुत ही जबर्दस बयाना मेरी नदर में के आप अपने बड़े प्लेयर्स जो उनकी जगां पकी आप नहीं कर रहे हैं उनको कभी अंदर करते हैं तो वो फर्म में नहीं रहेंगे नए प्लेयर्स को आप चांस दे रहे हैं तो किशी को भी इंडियन टीम में अपनी जगां जो है वो कंफर्म नहीं है कि कौन खेलेगा या कौन अगले मैश में बार बैठेगा तो ये कही ना कहीं सिक्यूरिटी प्लेयर को अगर ना हो तो वो परफॉर्म नहीं कर पाता है ये मेरा कहना नहीं ये कपल देव का है और एसलूट इट ये बहुत ही अंदा बयान है जो कहीं ना कहीं ये गंगूली रवी शास्तरी जो भी क्रिकेट बोर्ड में क्रिकेटर्स बैठे में हैं उनको देखना चाहिए क्यूंके बाकी जो भ नहीं तो बाकी अगर आप ऐसी किसी को मूँ ठाके लगा देते हैं सफारिश के उपर के जी ये फलाने मिनिस्टर है ये उनके भाई हैं ये अब बी-सी-बी को एंडल करें बंगलादेश क्रिकेट बोर्ड को या बी-सी-सी-ई को या पी-सी-बी को तो कहीं ना कहीं ये चल रहे हैं ठीक है वन डे क्रिकेट में आप चांस दे रहे हैं नोड और मुझे लगता है सो भी शाहिद मार जेगला लेकिन कटेस्ट क्रिकेट तक ही रखना चाहिए था और वहीं पर बिल्ट करना चाहिए था talent आप रोईज हर्मा को नहीं अडिट कर सकते नहीं डिलीट कर सक हैं लेकिन कैप्टन नमबर वन नहीं मानता मैंने नहीं मानता और मुझे लगता है यह केप्टन नमबर वन बन सके फिर आ जाते बंदर знаете यह यह मोज़ शहियाम्य अधर मेरी नजर में टीटट therapists आ वो मुंबई इंडियन T20 के वर वो बहुत आला कैप्टेन है। उनकी body language, उनका match के अंदर interest हार रहे हो तो रोने वाली कैफियत हो जाती है। चीखना चिलाना out of temper नहीं होना। लेकिन रोहिज हर्मा मेरी नजर में खोली से उपर captaincy में है। बैटिंग के अंदर भी मतलब के बराबर में ही है, कोई इतना फरक नहीं है। रोहिश हर्मा ने कोई कम run नहीं बनाए वे। दो के खोली की fan following बहुत जादा है और इस वीडियो पर डिसलाइक भी सी वज़ा से आ सकते हैं। उसकी मुझे परवा नहीं है। श्रे सेयर, उंदा बैट्समान, डिली देयर डेवल से पहले की अगर मेरी पिछले चैनल की वीडियो से इस बंदे की मैं तरीफ करता हूँ। और केल राहूल, the sensation, ब्राइन लारा ने भी रिसेंटली का और मैं अपनी पिछली वीडियो में कहीं गलती से मैं मैश देख रहा था, तो खोली की जगा मैंने, स्वरी, राहूल ने च्छका मारता कलाईगा और खुबसूरा च्छका था, कमेंट्स में आके मुझे लोगों रखें में टीम में, हर देख पंड़े आप वापस आ रहे हैं अपनी गर्ल्फरेंड के साथ, अपनी मरला के काफी मस्ती करके, फिर विंदर दजेजा जो है, वो भी धोनी तो चले गए, अब ये कब जाने वाले हैं, अलकरीब ही है, याद रखी जीगा, दजेजा को समालने वाले हैं, इसलिए हर मैच में इनको डाला जा रहा है, फिर चहल, सुपर स्टार शायद इस सीरीज में ये बने, विक्टे हैं शायद यही ले, काफी अरसे से चुप बैठे में हैं, लगता है कि इंडिया की पिचिस के अंदर चहल जो है, वो टाकरा देने वाले हैं नहीं कहेंगे, आप सकिनी बोलेंगे उसे, और ऐसी बॉलिंग करना कमाल है, जिस्पीत बुमरा और भोवेशन और कुमार जब भी खेलते हैं, तो मुझे जे और वीरू की जोड़ी यादा आ जाती है, ऐसी है, जो भी जोड़ी हो, ये वसीम अकरम, वकार यूनित, आ जाती है, साथ अफरीका की तरफ कुंटेंट डिकॉक नजर आ रहे हैं, जाने मन मैलन नजर आ रहे हैं, खेले ना खेले, लेकिन जाने मन मैलन पिछले मैच में और सीरीज जिता चुके आपको स्टेलिये के खालाब, उनको बार करके आप भुमबा को खिलाएंगे तो पर लेकिन फिफ्टी इन दा बैग रखे मेरा खाल चलेंगे ये, जेजे स्मट्स में भी, इन में कन्फ्यूजन है, जेजे स्मट्स भी है, काफी अरसे से कहला है, लेकिन इतने कोई उंदा बैट्समन नहीं है, वेंडर डिर्सन, ये मेरे फेवरेट बैट्समन है, फैब डुल सबसे दाधा जो रोल था, वो कहीं न कहीं जाने मन मेलन और क्लासन का था, डेविड मिलर टीम एटके में हैं, और अनकरीब रेटायर्मेंट के करीब हैं, फिलेवाकियो, केशव महराज, बेरो हेंडरिक्स, लिंडे, नाचचजे, निगीडी, तो बॉलिंग के अंदर भी आप देखा जाए, तो इन एक्स्पीरियंस नगर आ रहा है, और नगीडी अपना ही बच्चे है, चिनाई से गेलते हैं, कहीं ना कहीं, इंडिया बैट पर आगे बड़ा स्कोर मारने वाला है कि नहीं है, यह मैं आपको पहले बता दूँगा, अगर 210 टिंडूल कर मार सकता अफरीका को, और उससे प्लस, दोसोंनिस मेरा खाल, अगर मैं रहा हूँ तो कमेंड मा बता दीजी का, रोही सर्मा मार सकता है, तो शरेय सेयर के पास भी बैटा है, मैं तो यह बोलूँगा, ठीक है, पंट को निकला है अब क्यों निकला है गया जी पंट को, अपने दर्ती यकीने इंडियन टीम के उपर, लोगों ने कमाया नहीं कमाया अस्ट्रेलिया अफरीका में, यह मैं नहीं जानता, लेकिन हाँ, अगर भाव मिल जाए, तो इंडिया जरूर लगाईए जीगा, इसी के साथ ज़्यादत दें, भायो, सीरीज के अंदर अफरीका फेवरोड मि पीएसल का विनर बताने का बहुत दिल का रहा है, और बताने का दिल नहीं का रहा है, बलके वीडियो भी पोस्ट करने का हिम्मत बड़ी तो नेक्स्ट वीडियो बना दूँगा पीएसल पे, जल्दी ही, नहीं तो फिर कल डलेगी, बहुत बहुत शुक्रिया, खुदा झालवा फिस झालवाएस्ट